क्या आपने कभी इस बात पर गौर किया है कि किस प्रकार पेंट्स को विविध रंग मिलते होंगे? ये रंग विविध प्रकार के अणुओं के कारण होते हैं, जिन्हें पिगमेंट्स अर्थात रंगने के पदार्थ कहते हैं, जिनका उपयोग पेंट्स बनाते समय किया जाता है। आपने अक्सर देखा होगा कि जब हम किसी चित्र में रंग भरते हैं, तब हरा रंग बनाते समय हम नीले रंग को और पीले रंग को मिलाते हैं। क्या आपने कभी यह सोचा है कि जिन पेंट्स का हम उपयोग करते हैं, वे एक रंग के पिगमेंट्स से बने हैं या वे एक से अधिक पिगमेंट्स का मिश्रण है? यदि हमें यह जानना है तो हमें इस मिश्रण में से दोनों प्रकार के रंगों के पिगमेंट्स अणुओं को अलग करना होगा। यह बहुत ही कठिन काम होगा, क्यों है ना? फिर से एक बात का ध्यान रखें, हम आकार के आधार पर अणुओं को अलग नहीं कर पाएँगे। हमारे पास इतनी महीन छलनी भी नहीं है कि हम कणों को छान सके। इसी कारण हमें एक ऐसी तकनीक का इस्तेमाल करना होगा जो आकार के सिवाय किसी अन्य गुणधर्म का उपयोग करते हुए अणुओं को अलग करे। इस तकनीक का नाम वर्णलेखन विधि है। चलिए पहले समझते हैं कि ये वर्णलेखन विधि किस प्रकार काम करती है। हम ये जानने की कोशिश करने वाले हैं कि स्केच पेन के इस हरे पिगमेंट में एक ही पिगमेंट है या फिर ये दो पिगमेंट्स का मिश्रण है। इसके लिए हम इस कागज का उपयोग करेंगे जिसे वर्णलेखन कागज या छन्नक कागज कहा जाता है। इस कागज को स्थैतिक चरण कहा जाता है क्योंकि पूरी वर्णलेखन की प्रक्रिया में यह कागज हिलता नहीं है। हम हरे स्केच पेन से स्याही की कुछ बूंदें कागज के निचले हिस्से पर टपकाते हैं। अब हम कागज को विलायक में इस प्रकार डुबोते हैं कि विलायक कागज को भिगो देता है। चूंकि इस प्रक्रिया में विलायक ऊपर की ओर चढ़ता है, इसलिए इसे हम गतिशील चरण कहेंगे। यदि स्केच पेन में रंग के दो पिगमेंट्स हैं, तब वे कागज को पकड़कर रखने की उनकी क्षमता के आधार पर पृथक होंगे। क्यों ना हम थोड़ा रुक कर देखें कि क्या वास्तव में वे अलग होते हैं या नहीं। क्या बात है, कुछ समय के बाद हम देख सकते हैं कि हरे स्केच पेन ने वास्तव में दो पृथक पिगमेंट्स बनाए हैं। वर्ण लेखन के पीछे के सिद्धांत को समझने के लिए कल्पना करें कि आप एक लंबे गलियारे से होकर गुजर रहे हैं। यदि वह गलियार उन लोगों से भरा है जो आपके दोस्त हैं, तब आप अपने दोस्तों के साथ बातें करते हुए आगे बढ़ेंगे और इस कारण उस गलियारे से गुजरने के लिए आपको कुछ अधिक समय लगेगा। इसके विपरीत यदि आप लोगों को जानते ना हो तो शायद आप तुरंत उस गलियारे को पार कर सकेंगे।
स्थैतिक चरण सेल्यूलोज से बनता है, जिसने पानी को दो सतहों के बीच में फंसा कर रखा है। मिश्रण में जो यौगिक होते हैं, वे अपनी आकर्षण की भिन्नता के कारण या फिर हम कह सकते हैं कि स्थैतिक चरण में पानी से उनकी दोस्ती के कारण पृथक होते हैं। गतिशील चरण में कागज़ के छिद्रों से कैपिलरी एक्शन अर्थात केशिका कार्यवाही होती है, जिससे विलायक में हलचल निर्माण होती है, जिससे वे यौगिक पृथक होते हैं। कागज़ द्वारा की गई वर्णलेखन विधि अक्सर अन्न की मिलावट की जाँच करने में, प्रसाधनों में और दवाइयों में उपयोग में लाई जाती है। सारांश। मिश्रण में जो यौगिक होते हैं, वे अपनी आकर्षण की भिन्नता के कारण या फिर हम कह सकते हैं कि स्थैतिक चरण में पानी से उनकी दोस्ती के कारण पृथक होते हैं। गतिशील चरण में कागज़ के छिद्रों से कैपिलरी एक्शन अर्थात केशिका कार्यवाही होती है, जिससे विलायक में हलचल निर्माण होती है, जिससे वे यौगिक पृथक होते हैं।